हेलो एंड welcome guys, मैं हूं मंगेश और आप देख रहे हैं blogging Q and A YouTube channel. So guys, आज से हम हमारी जो amazon affiliate website की सीरीज़ थी उसे कंटिन्यू कर रहे हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपनी amazon affiliate website के लिए एक highly profitable micro niche select कर सकते हैं जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कर पाएँ और जल्दी से जल्दी वहां से आप उससे पैसा कमा पाएँ। और अगर आपने इससे पहले सीरीज़ की पिछली वीडियोस नहीं देखी है सो कुछ चार से पांच वीडियोस मैं अभी तक अपलोड कर चुका हूं। अगर आप लोगों ने वो मिस कर दिए हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आप अभी तक इस सीरीज़ की मिस कर चुके हो। तो ऊपर आई बटन में, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको सीरीज़ का कंप्लीट लिंक मिल जाएगा, जाके आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको बताने ही वाला हूँ, प्रैक्टिकली आपको लाइव एक तरीके से करके भी दिखाऊंगा कि कैसे आपको अपनी वेबसाइट के लिए प्रॉफिटेबल निश फाइंड आउट करना है। और साथ ही साथ अगर इस प्रोसेस के बाद भी अगर आप लोग कीवर्ड या अपना निश फाइंड आउट नहीं कर पाते तो इस वीडियो के एंड में एक मैंने 100 प्लस कीवर्ड की हाईली लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड्स की लिस्ट बना रखी है, वो भी मैं आप लोगों के सामने लाने वाला हूँ। बट बट वो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं होने वाली है, वो कुछ लोगों तक ही जाएगी, लेकिन वो हाईली लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है और जो कि पेड होने वाली है। सो, बहुत हो गई बात ये, चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को जिसमें हम पूरा डिटेल में देखेंगे कि कैसे आपको माइक्रो निश ब्लॉग अपना amazon affiliate वेबसाइट के लिए सिलेक्ट करना है जिसमें आप अच्छे से प्रॉफिट वहां से निकाल पाएँ। So guys, let's get started with today's video. So guys, किसी भी amazon affiliate में एक निश चूज करने से पहले आपको सबसे पहले ये चेकआउट करना है कि जो भी निश या जो भी आप कैटेगरी कह लो या फिर जिस भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे आप अपनी amazon affiliate वेबसाइट बनाने वाले हो, आपको पहले ये चेकआउट करना है कि उस प्रोडक्ट पर कितना कमीशन अमेज़न आपको देता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट चूज़ कर लेते हो जिसमें कमीशन आपको बहुत ज़्यादा लो मिलता है तो आप उसमें इतनी ज़्यादा मेहनत करोगे लेकिन आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा। वहीं अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट, कोई ऐसा निश सिलेक्ट कर लेते हो जिसमें आपको एक अच्छा खासा और मैक्सिमम कमीशन मिलता है, then उस केस में आप मेहनत जितनी ज़्यादा करोगे उतना अर्निंग पोटेंशियल आपका बढ़ पाएगा। सो, अलग अलग कंट्रीज़ के लिए, लाइक इंडिया के लिए कमीशन अलग है और यूएस के लिए रिसेंटली आप लोगों को पता है चेंज हुआ था। तो अभी हम मेजरली बात कर रहे हैं इंडिया की, तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस चीज़ का लिंक भी दे दूंगा या फिर आप सीधा जाके गूगल पे सर्च करना Amazon commission rate in India, आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर करंट जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ at this point of time, ये कमीशन रेट है अमेज़न इंडिया के लिए, जिसमें अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम कमीशन है टेन परसेंट, वो आपको मिलता है furniture, Kindle devices, e book वगैरह पे। उसके बाद आपको आता है nine percent, eight percent, five percent, four percent. तो ये पूरा एक कमीशन स्ट्रक्चर है जो आपको ज़रूर से चेकआउट करना है कोई भी निश सिलेक्ट करने से पहले। और उसके बाद में आपको तीन ऐसे अमेजिंग कह सकते हो आप, अमेजिंग तरीके बताऊंगा जिनसे आपको निश फाइंड आउट करने में कोई दिक्कत ही नहीं आने वाली है। बट अगर आप सोच रहे हो मैं mobile phone, bicycle and heavy gym equipment, tyres and rims, इन सब का एफिलिएट करूं तो वहां पर आप देख सकते हो कमीशन आपको 2.5%, जो कि बहुत कम है। अगर आप मान के चलो हज़ार रुपये का कोई प्रोडक्ट सेल करते हो तो I think आपको I think इतना ही आपको वहाँ पे कमीशन मिलेगा। सो इससे बेटर है कि आप ऐसे निश में जाओ, ऐसे प्रोडक्ट को सिलेक्ट करो जिसमें आपको कमीशन हाई मिले। तो आपको यहाँ पर दिखेगा सबसे ज़्यादा कमीशन आपको मिलता है apparels, accessories, luggage and bag, watches and shoes. Watches, shoes, luggage, bags और अपेरल्स, ये कुछ ऐसे निश है जिनमें आपको बहुत अच्छा खासा कमीशन मिलता है और इनमें आपको बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनकी रेट काफ़ी हाई होते हैं और उनको अगर आप सेल करते हो तो आपको बहुत अच्छा खासा कमीशन मिलता है। वहीं अगर एक और निश की मैं बात करूं, यहाँ पर अगर आपको दिखेगा फर्नीचर, तो ये निश भी काफ़ी अच्छा है। इसमें बहुत लो कंपटीशन है, बहुत कम लोग इसमें काम करते हैं। फर्नीचर में आप कुछ भी एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को पकड़ के आप उस पर काम कर सकते हो, लाइक सिर्फ फ्लोरिंग के ऊपर काम कर सकते हो आप, या फिर सिर्फ टेबल्स के ऊपर काम कर सकते हो, या फिर डेस्क के ऊपर काम कर सकते हो। लाइक बहुत सारी चीज़ें आती है फर्नीचर में, या फिर आप सिर्फ सोफाज के ऊपर काम कर सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा ये जो ऊपर की चीज़ें हैं, तीन जो मेन कैटेगरीज हैं, एक तो फर्नीचर, दूसरा apparel, luggage bags, watches and shoes, और तीसरा जो है यहाँ पर ये toys and baby product, home kitchen appliances, kitchen and houseware. इस पे भी अगर आप देखोगे तो आपको 9% का बढ़िया कमीशन मिलता है। सो, मेरा मानना यही है, कोई भी निश सिलेक्ट करने से पहले यहाँ पर जाके एक बार चेकआउट जरूर कर लेना, उसके बाद आपको अपना निश फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो आपको ये चेकआउट करना है। अब I think आप लोगों को दिमाग में क्लियर पिक्चर बन गई होगी कि मुझे इस निश में कहीं ना कहीं अपना एक प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है जिसमें कंपटीशन भी लो हो, मैं जल्दी से जल्दी रिजल्ट भी देख पाऊँ और जल्दी से जल्दी वहाँ से अर्निंग भी मैं कर पाऊँ। तो अब हमने देख लिया कि हमें इस निश के अंदर जाना है। अब यहाँ पर मैं आपको तरीके बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर amazon affiliate के लिए या किसी भी निश में एक माइक्रो निश फाइंड आउट करने के लिए मेरे पास जो मेन मैं बोलता हूँ तीन तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका तो होता है ब्रेनस्टॉर्म your surroundings, यानी कि आपके आसपास जो भी सारी चीज़ें हैं या फिर आपके डेली यूज़ में जो भी चीज़ें आती है उन सबको चेकआउट करो, वहाँ से भी आपको काफ़ी अच्छा आइडियाज़ मिल सकते हैं। मैं अपना ही एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। तो कुछ महीने पहले मेरे को अपने फादर के लिए यहाँ पर जो शुगर टेस्टिंग वाली मशीन होती है जिस पे आपको स्ट्रिप भी मिलती है और जिससे आप शुगर चेक कर सकते हो, तो वो मेरे को ऑर्डर करनी थी। तो जैसी मैंने थोड़ी रिसर्च करी तो मेरे को दिखा कि भाई इसमें कंपटीशन काफ़ी कम है। तो ऐसे आपके साथ भी कुछ ऐसे इंसिडेंट होते होंगे या फिर डेली लाइफ में या फिर डेली यूज़ में कुछ ऐसी चीज़ें आपके सराउंडिंग्स होगी, एक आइडिया यहाँ से आप ले सकते हो। तो जब मैंने देखा शुगर मशीन, तो जब मैंने देखा शुगर मशीन तो उस पर कंपटीशन काफ़ी कम था और बहुत कम लोगों ने उस पर काम करके काम करा हुआ था। तो यहाँ से आप एक आइडिया ले सकते हो। जैसे अगर मैं अभी आपको चेक करके दिखाऊं बेस्ट शुगर अगर मैं अभी आपको चेक करके बताऊं best sugar testing machine with strips, ठीक है, तो ये मैं एक चेकआउट आपको करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इस पर आपको कितना, यहाँ पर देखो सिर्फ 79,900 रिजल्ट्स हैं, यानी कि एक लाख से भी कम रिजल्ट हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फ्लिपकार्ट और अमेज़न और अमेज़न अपोलो, यहाँ पर देखो ये वेबसाइट रैंक कर रही है, इनको आप लाइक होम जीनी, बहुत बड़ी वेबसाइट है, बट यहाँ पर आप कंपटीशन देखो सिर्फ एक लाख से भी कम रिजल्ट हैं और यहाँ पर आप अच्छे से इस पर काम कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आपको एक कीवर्ड रिसर्च टूल की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए, एक्यूरेसी के साथ चाहिए, तो मैं आपको कहूँगा कि आप एच आर एफ परचेज कर लो, एच आर एफ बेस्ट है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा मैं कहाँ से यूज़ कर रहा हूँ चीपेस्ट प्राइस में। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो, आप ऊबर सजेस्ट या कोई फ्री टूल की तरफ भी आप जा सकते हो। तो यहाँ पर अगर आप देखो best sugar testing machine with strips, तो ये मैंने सर्च करा और यहाँ पर देखो आपको कम डीए की वेबसाइट भी रैंक हो रही है। यहाँ पर ये देखो Apollo e doc dot co dot in, सिर्फ 19 डीए की वेबसाइट फर्स्ट पेज पर रैंक कर रही है, चौथे पांचवें पोजीशन पर, एक लाख से भी कम रिजल्ट हैं। और अगर और आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो देखो डीए सत्रह की वेबसाइट रैंक कर रही है। तो यहाँ से आप एक आपको एक सिग्नल मिल जाता है। अगर आप देखोगे यहाँ पर यूट्यूब की वीडियोज़ रैंक कर रही हैं, यानी कि इस पर्टिकुलर निश पे, इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे इतना रिटर्न कंटेंट है ही नहीं कि इस पे यूट्यूब की वीडियोस भी रैंक करी हैं। तो एक मेरे को वहाँ से जब मैंने पता चला मेरे को फादर के लिए शुगर मशीन मंगानी थी, तो मुझे वहाँ से मैंने सोचा इसको सर्च आउट करते हैं, चेकआउट करते हैं। तो यहाँ पर एक सुपर लो कंपटीशन निश मुझे मिल गया। और अगर आप अमेज़ोन पे यहाँ पे जाके आप चेकआउट करते हो तो अमेज़ोन पे कोई भी शुगर टेस्टिंग मशीन है वो आपको कम से कम यहाँ पर हज़ार, दो हज़ार या उससे भी ऊपर की मिलती है। तो मैं यहाँ पर विद स्ट्रिप किट इसको एक बार चेकआउट कर लेते हैं। सो सोच के देखो, हज़ार रुपए की भी अगर मिनिमम मैं मान के चलूँ, अगर हज़ार रुपए की भी कोई किट है और उस पर आपका कमीशन इस पर अगर नाइन परसेंट या जितना भी है, तो आप इजीली दस से बीस सेल करो और आप इजीली वहाँ से पैसा अर्न कर सकते हो। यहाँ पर देखो कम हज़ार से ऊपर की ऑलमोस्ट, यहाँ पर देखो दो हज़ार, एक हज़ार दो सौ निन्यानवे, मतलब ऑलमोस्ट एक हज़ार से ऊपर की सारी मशीन्स ये आती हैं। तो यहाँ से आप एक आइडिया लगा सकते हो। तो इस तरीके से आप कीवर्ड फाइंड आउट कर सकते हो। अगर मैं एच आर एफ पे जाके देखूँ शुगर टेस्टिंग मशीन, तो यहाँ पर आप देख सकते हो शुगर टेस्टिंग मशीन यहाँ पर कंपटीशन मीडियम है, ढाई सौ का सर्च वॉल्यूम है। इंडिया से आप देख सकते हो ढाई सौ का सर्च वॉल्यूम सिर्फ ये यूएस से है। टोटल अगर आप ग्लोबल सर्च वॉल्यूम देखोगे तो टू पॉइंट सेवन के का सर्च वॉल्यूम है, या कि, यानी कि यानी कि महीने में 2700 टाइम्स इस कीवर्ड को सर्च किया जाता है। तो यहाँ से आप अच्छा खासा कन्वर्जन एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको एक पहला तरीका ये हो गया कि आपको ब्रेनस्टॉर्म करना है, आपके आसपास की चीज़ों को देखना है, वहाँ से आप एक बहुत अच्छा खासा आइडिया निकाल सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको अगर आप चाहो तो और कंफर्म करने के लिए जो भी आपका सीड कीवर्ड है उसे आप गूगल ट्रेंड पे डाल के देख सकते हो। फॉर एग्जांपल चलिए मैं इसको डाल के भी देख लेता हूँ, शुगर टेस्टिंग मशीन। हम यहाँ पर आ गए गूगल ट्रेंड पे और यहाँ पर हम इसे चेकआउट करते हैं कि लोग इसे सर्च करते हैं या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा इस पर सर्च वॉल्यूम है। ये सिर्फ इंडिया का है। अगर मैं यहाँ पर इसे यूनाइटेड स्टेट्स या यूनाइटेड किंगडम हम कर देते हैं तो हम चेकआउट करते हैं कितना यहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यूनाइटेड स्टेट्स में भी लोग इसे सर्च करते हैं। तो यहाँ से आप एक अच्छा अपना माइक्रोनिश निकाल सकते हो। दूसरा जो तरीका है यहाँ से वो है profitable niche with seed keyword, यानी कि आपको पता होगा मेरा ये इंटरेस्टेड निश है, आपके पास एक सीड कीवर्ड हमेशा होता है कि भाई मुझे इस निश में काम करना है, तो उसके लिए आपके पास होता है कुछ ना कुछ। फॉर एग्जांपल अगर मैं मान के चलूँ मेरे पास एक सीड कीवर्ड है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर कमीशन रेट में आपको पता है कि आपने यहाँ पर देख लिया कि जो बैग बैग्स हैं, वॉचेज़ हैं, शूज़ हैं, इन पर आपको काफ़ी अच्छा खासा कमीशन मिलता है। तो अब मेरे दिमाग में क्लियर हो गया कि भाई चलो मुझे सिर्फ शू वाले निश पे काम करना है। तो मैं यहाँ पर जो भी अपना सीड कीवर्ड है, जैसे शूज़ हमारा निश है, तो मैं यहाँ पर सिंपली गूगल पे जाऊँगा और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ जैसे कुछ भी बेस्ट शूज़, और उसके बाद यहाँ पर देखो अपने आप ये यहाँ पर ऑटो सजेस्ट करने लग जाता है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखना है बेस्ट शूज़ जो भी आता है उस तरीके से आपको डालना है, ड्रिल ड्रिल डाउन उसको करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ वेबसाइट दिखेंगी, उन वेबसाइट को आप एचरेफ पे डालो। एचरेफ पे डालने के बाद आपको वहाँ पर उससे रिलेटेड सारे कीवर्ड्स मिल जाएंगे कि किस किस कीवर्ड पर वो वेबसाइट रैंक कर रही है। उसकी कीवर्ड लिस्ट में से आपको Low Competition वाले कीवर्ड निकालने हैं। तो अगर मैं आपको करके दिखाऊँ तो यहाँ पर हम देख सकते हैं मिंत्रा, तो मिंत्रा को हम स्किप करते हैं, फ्लिपकार्ट, अमेजोन, कोई हम ऐसा ब्लॉग चेकआउट करेंगे जिस पर यहाँ पर हो, ये देख सकते हो मेंस हेल्थ, तो ये मुझे एक ब्लॉग दिख रहा है, तो मेन हेल्थ इसे हम ओपन कर लेते हैं और इसमें हम देखेंगे कि क्या ये एक ब्लॉग है जिस पर यहाँ पर कंटेंट है नहीं, या फिर आप और भी जो नीचे ब्लॉग्स हैं उनको आप चेकआउट कर सकते हो। तो सिंपली आपको ब्लॉग ओपन करना है, उस ब्लॉग का लिंक आपको उठाना है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप the 38 best sneaker for man 2020, और अगर आप इसमें देखोगे तो बाय it here, और यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ये एफिलिएट लिंक दिखता है। तो ये इन्होंने दूसरी वेबसाइट का एफिलिएट लिंक दे रखा है, बट यहाँ पर आप अमेजोन का एफिलिएट भी कर सकते हो, टोटली डिपेंड्स ऑन you. तो अब आपको ये मिल गया डोमेन, आपको सिंपली इसे कॉपी करना है और एचरेफ में जाओ, साइट एक्सप्लोरर में जाओ और यहाँ पर इस डोमेन को डाल दो और इससे रिलेटेड जितने भी कीवर्ड्स हैं, जितने भी कीवर्ड्स पर वेबसाइट ये रैंक हो रही है वो सारे कीवर्ड्स की लिस्ट आपको मिल जाएंगी। और जैसी कीवर्ड की लिस्ट आपको मिले आपको कीवर्ड देखने हैं, वहाँ से आपको कीवर्ड डिफिकल्टी फाइंड आउट करनी है और उन कीवर्ड से आपको एक पूरा एक, अगर आपको यहाँ पर 20, 25, 50 कीवर्ड्स भी मिल गए लो कंपटीशन वाले, तो आप मान के चलो 50 आर्टिकल तो आपको वैसे ही आ गए और उन 50 आर्टिकल से आप एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। जैसे ये 3.2 के ऑर्गेनिक कीवर्ड्स पर रैंक हो रही है, तो हम सिंपली इसके ऑर्गेनिक कीवर्ड्स पर जाएंगे, किन किन कीवर्ड्स पर ये रैंक हो रही है। ओके, अब यहाँ पर आपको देखो कीवर्ड डिफिकल्टी सबकी ज़्यादा दिख रही है, तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर केडी में आओ, फ्रॉम ज़ीरो से लेके यहाँ पर फाइव डाल दो। हम न्यूबी हैं, हमें नया ब्लॉग स्टार्ट करना है, तो हम पाँच से ज़्यादा डिफ़िकल्टी वाले कीवर्ड्स को हम टारगेट ही नहीं करेंगे। तो हमने यहाँ पर फिल्टर भी लगा दिया जिससे कि हमें लो कंपटीशन वाले कीवर्ड ही सिर्फ यहाँ पर दिखाई देंगे। तो यहाँ पर देखो great man shoes, man fashionable shoes, casual sneakers man, कितने सारे आपको लो कंपटीशन कीवर्ड और सर्च वॉल्यूम आप देखो 200, 150, 100, काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर सर्च वॉल्यूम भी आपको दिखाई दे जाता है। तो इस तरीके से आपको निकालना है। और जो मेरा तीसरा और सबसे बेस्ट, सबसे पावरफुल, जिसकी मदद से आप हंड्रेड परसेंट मैं गारंटीड लिख के दे सकता हूँ कि तीसरे मेथड से आप कोई भी कैसा भी निश निकाल सकते हो। आपको दो वेबसाइट्स मैं बता रहा हूँ, फ्लिपा और इजाइन आर्टिकल्स। ये दो ऐसी वेबसाइट हैं जिनमें आपको मतलब हर निश मिल जाएगा और आप यहाँ से बहुत तगड़े तगड़े निश निकाल सकते हो। तो आपको सीधा जाना है इजाइन आर्टिकल्स में। इजाइन आर्टिकल में जाओगे आपको यहाँ पर इतनी सारी कैटेगरीज मिलती हैं। सिंपली आपको कैटेगरीज पर क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल हमारी जो एक कैटेगरी है गेमिंग में हम देख लेते हैं, तो गेमिंग में हम सीधा जाते हैं। गेमिंग में यहाँ पर देखो आपको console gaming, console system, computer games, console for TV, तो ये हमारे एक ऑटो सजेस्ट आ गया, तो हम इसे सर्च करके देख लेते हैं। इसका इतना इतना रिजल्ट है। और यहाँ पर देखो जो भी टॉप में वेबसाइट आ रही है सेम प्रोसेस है। जैसे ये एक वेबसाइट है शुभ डॉट इन, तो इस वेबसाइट को हम एक बार ओपन करके देख लेते हैं। ठीक है, इस वेबसाइट को हमने ओपन करा, यहाँ पर देखो इतने ये पहले पोजीशन पर, पहले पेज के चौथे पांचवें पोजीशन पर रैंक कर रही है। यहाँ पर बेस्ट गेमिंग कंसोल के बारे में बताया गया है। और यहाँ पर देखो चेक प्राइस में अगर आप check price open link in new tab करोगे तो यहाँ पर ये सीधा अमेज़ोन पे रीडायरेक्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर I think ये प्रोडक्ट का गलत पेज आ गया है। तो यहाँ पर देख पा रहे होगे आप जितने भी सर्च कंसोल बताएं, चेक प्राइस पर क्लिक करोगे तो ये सीधा जाती है हमारी अमेज़ोन डॉट कॉम पर या अमेज़ोन डॉट इन जो भी है, यहाँ पर देख सकते हो आप, ये इसका कंसोल आ गया। अब आपको क्या करना है, सिंपली जाओ और इस वेबसाइट का होम पेज आप कॉपी कर लो या फिर आप पर्टिकुलर कोई पोस्ट है उसका कॉपी कर लो। यहाँ पर जाओ और यहाँ पर कीवर्ड एक्सप्लोरर में जाके इस वेबसाइट को डाल दो। इस वेबसाइट को डालने के बाद जितने भी कीवर्ड्स हैं आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, वही कीवर्ड डिफ़िकल्टी आपको सिलेक्ट करनी है। यहाँ पर ज़ीरो टू फाइव और अप्लाई कर देना है और आपको यहाँ पर लो कंपटीशन वाले कीवर्ड, इतने सारे लो कंपटीशन वाले कीवर्ड मिल जाएंगे। Then आपको उन्हें गूगल पर सर्च करके देखना है क्या उनके रैंक हैं, उनमें पोटेंशियल है कि नहीं। वहाँ पर लो डी ए पी ए वाली वेबसाइट रैंक कर रही है, मतलब आपके लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है। अगर आपको वहाँ पर कोरा दिखता है तो आपके लिए एक पॉजिटिव सिग्नल है कि लो कंपटीशन कीवर्ड। अगर आपको वहाँ पर यूट्यूब की वीडियोस दिखती हैं तो आपके लिए सिग्नल है कि वो लो कंपटीशन कीवर्ड है। तो इस तरीके से आपको फाइंड आउट करना है। और जो मेरा लास्ट जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ वो है फ्लिपा। तो आपको क्या करना है, सीधा गूगल पर जाना है और यहाँ पर आपको डालना है Amazon affiliate site on Flippa, Amazon affiliate website on Flippa. तो आप लोगों को पता होगा फ्लिपा क्या है। फ्लिपा एक वेबसाइट है जहाँ पर जो वेल नोन या फिर आप कह लो जो कि अच्छा खासा अर्निंग कर रही है, एक वेबसाइट सेलिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप वेबसाइट को सेल कर सकते हैं। तो वहाँ पर आपको सिंपली जाना है और यहाँ पर पहला लिंक ही आप ओपन कर लो, Amazon affiliate website for sale. तो आपको ये लिंक ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही मैंने फ्लिपा को ओपन करा, यहाँ पर आपको जितनी भी वेल इस्टेब्लिश जो अच्छा खासा amazon affiliate से अर्न कर रही हैं वो सारी वेबसाइट आपको दिख जाएंगी। जैसे ये देखो ट्रैवल कॉलिक डॉट कॉम, ये एक वेबसाइट है, मंथली यूनिक विजिटर चार हज़ार का ट्रैफिक है और ये वेबसाइट हर महीने एक सौ पाँच डॉलर अर्न कर रही है। उसके बाद अगर नीचे वेबसाइट देखोगे, ये वेबसाइट का एड्रेस है, मंथली इस पे आठ हज़ार का ट्रैफिक है और हर महीने ये वेबसाइट एक सौ सत्तर डॉलर अर्न कर रही है। तो यहाँ पर देखो ये वेबसाइट यहाँ पर एक थाउजेंड, वन थाउजेंड डॉलर में सेल के लिए है। तो यहाँ पर आप अलग-अलग बहुत सारी वेबसाइट दिखेंगी। अगर फ्लिपा पे आपको, मैं कह सकता हूँ, अगर आपको पिछले तीन में कहीं पर भी नहीं मिलता है तो फ्लिपा पर आपको हंड्रेड परसेंट, टू हंड्रेड परसेंट आपको अपना निश मिल जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखो हम इसे ही ओपन करके देख लेते हैं, ट्रैवल कॉलिक डॉट कॉम, इसे हम ओपन करके देखते हैं। उसके बाद ये pest control guru dot com, gurus dot com, तो इसे भी हम ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो जितने भी हैं, कितनी ट्रैवल कॉलिक डॉट कॉम ये वेबसाइट है। अगर मैं इसका डी ए पी अगर हम चेक करें एक बार, यहाँ पर देखो डी ए छब्बीस है, तो I don't think ये बहुत ज़्यादा पुरानी वेबसाइट है। तो यहाँ पर आपको वेबसाइट की एज भी दिख जाती है, दिसंबर 2018, यानी कि दो साल पुरानी वेबसाइट है। और यहाँ पर आप देखो जितने भी आर्टिकल्स हैं, आर्टिकल्स को ओपन करोगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर amazon affiliate लिंक मिलेंगे। और सेम जैसे हमने पेस्ट कंट्रोल गुरु देखा था, तो यहाँ पर देखो ant killer, how to get rid of fire ant, तो इनको ओपन करो। इस वेबसाइट का देखो डी ए सिर्फ सिक्सटीन है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको अमेज़ोन की दिखेगा कि अमेज़ोन की एफिलिएट हो रहा है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो। Low competition keyword, low competition niche find करके लो कंपटीशन कीवर्ड भी डेफिनेटली फाइंड कर सकते हो। ये देखो यहाँ पर हेयर ऑन अमेज़ोन, यहाँ पर अगर आप नीचे देखोगे तो हेयर ऑन अमेज़ोन यानी कि अमेज़ोन एफिलिएट प्रोग्राम को यहाँ पर करा गया है। और अगर हम यहाँ पर दिखाएं how to get rid of fire ant, keyword को सर्च आउट करना, आपको डेफिनेटली लो कंपटीशन वाले कीवर्ड ये सब मिलने वाले हैं। तो फ्लिपा से भी आप अच्छे खासे यहाँ से नीश निकाल सकते हो। अब ये देखो over traffic dot com monthly visitors यहाँ पर सिर्फ तीन हज़ार के आसपास है और हर महीने तीन हज़ार ट्रैफिक से ये वेबसाइट महीने के साढ़े तीन सौ डॉलर अर्न कर रही है। और मई टू थाउजेंड ट्वेंटी में ये वेबसाइट बनी थी, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, I think दो से तीन महीनों में ही ये वेबसाइट तीस सौ पचास डॉलर पर महीने पर मंथ अर्न कर रही है। तो आप सोच सकते हो कितने बढ़िया कंपटीशन, कितने लो कंपटीशन कीवर्ड पर ये काम कर रही होगी। सो गाइज I hope जो मेथड्स मैंने आपको बताए हैं, इन मेथड से आप डेफिनेटली अपने लिए एक low competition highly profitable Amazon affiliate niche find out कर सकते हो। अगर फिर भी आपको यहाँ पर निश फाइंड आउट नहीं मिलता, आपको अपना निश नहीं मिलता, तो जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, मैंने यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, मैं जब भी, भी रिसर्च वगैरह करता रहता हूँ तो जो भी मुझे लो कंपटीशन वाले कीवर्ड मिलते हैं उनकी मैं एक पूरी लिस्ट बना के रखता हूँ। तो यहाँ पर देखो आपको यहाँ पर कीवर्ड दिए गए हैं, यहाँ पर उनका सर्च वॉल्यूम दिया हुआ और यहाँ पर एच आर एफ की कीवर्ड डिफिकल्टी दी हुई है। तो यहाँ पर ये hundred plus highly low competition keyword है जिन पर आपको सिर्फ काम करना है, ऑन पेज एसईओ थोड़ा बहुत करना है और थोड़े बहुत ऑफ पेज एसईओ के साथ आप इजीली यहाँ से रैंक कर पाओगे। तो आप डिफिकल्टी देख सकते हो, सर्च वॉल्यूम देख सकते हो, काफ़ी लो कॉम्पिटिटिव कीवर्ड है और आप इनसे ईजिली अर्न कर सकते हो। और जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, ये जो लिस्ट है ये सिर्फ पेड लिस्ट होने वाली है और लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए होने वाली है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इंस्टामोजो का लिंक दे दिया है, वहाँ पर ये लिस्ट पूरी आपको हंड्रेड प्लस कीवर्ड की लिस्ट ओनली टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगी, सिर्फ पहले पचास यूज़र के बाद। उसके बाद इसका प्राइस डेफिनेटली मैं फाइव हंड्रेड कर दूंगा और मैं नहीं चाहता ये ज़्यादा लोगों तक जाए, तो पचास या सौ सेल के बाद मैं यहाँ पर इसे बंद कर दूंगा। और सबसे खास बात यहाँ पर ये, आप लोग सोच रहे होंगे कि पचास या सौ लोग इसे लेंगे तो कंपटीशन इस पर बढ़ जाएगा, बट ऐसा नहीं है। इस लिस्ट को मैं हर पंद्रह दिन में अपडेट करूंगा। लाइक आपको मैं बताता हूँ, जैसे अभी यहाँ पर hundred plus low competition keyword listed है, तो जैसे ही पंद्रह दिन बाद हंड्रेड और मैं नए low competition keyword find out करूंगा और उसको यहाँ पर अपडेट कर दूंगा और जो पुराने वाले हैं वो हटा दूंगा। तो जैसे मान लो पंद्रह दिन में पंद्रह लोगों ने या पच्चीस लोगों ने इस लिस्ट को परचेज करा, तो उन पच्चीस लोगों के पास अलग कीवर्ड जाएंगे और उसके बाद अगर अगले पंद्रह दिन में किसी और ने परचेज करा तो उन पंद्रह या पच्चीस लोगों के पास अलग लो कॉम्पिटिशन वाले कीवर्ड जाएंगे। उसके पंद्रह दिन बाद किसी ने परचेज करा, तो ऐसे ऐसे करके आपको कंपटीशन भी नहीं बढ़ेगा और आपको यहाँ से अर्निंग भी हो पाएगी। तो जो पहले पचास यूज़र हैं उनको सिर्फ टू फोर्टी नाइन में मिलेगी, then मैं इसका प्राइस फाइव हंड्रेड करने वाला हूँ। तो जितना जल्दी हो सकता है आप परचेज कर लेना। बट मेरा सजेशन यही है कि जितने मैंने पहले मेथड बताए हैं उन मेथड से अपना खुद से काम करोगे, खुद से रिसर्च करो, वो आपके लिए बेस्ट है। अगर आपको उसके बाद भी नहीं मिलता then जाके इस लिस्ट को परचेज करना, इन कीवर्ड्स को परचेज करना। अदरवाइज मैं नहीं चाहता, मेरा रिकमेंडेशन यही है कि आप वहाँ पर जो मैंने तरीके बताए उनसे अपने खुद के कीवर्ड फाइंड आउट करो, क्योंकि फ्यूचर में भी आपको कीवर्ड चाहिए होंगे तो उसके लिए आपको सीखना पड़ेगा। तो मेरा रिकमेंडेशन, मेरा सजेशन, मेरी एडवाइस आपको यही है, पहले खुद फाइंड आउट करो, खुद करो। अगर फिर भी नहीं मिलता है देन आप इस लिस्ट को परचेज करना। और इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ कि ये जो लिस्ट है ये हाईली लो कॉम्पिटिटिव वाली लिस्ट है। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल भी अगर आपको करके दिखाऊँ तो यहाँ पर ये एक कीवर्ड है best voltage stabiliser for 55 inch LED TV. यहाँ पर आप इसका सर्च वॉल्यूम देखो 800 है और इसकी कीवर्ड डिफिकल्टी है ज़ीरो। अब मैं इस कीवर्ड को यहाँ पर कॉपी करता हूँ, नए टैब में आता हूँ, यहाँ पर सिंपली मैं यहाँ पर डालता हूँ best voltage stabiliser for 55 inch TV, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर देखो कितना लो कंपटीशन कीवर्ड है, सिर्फ 90 आर्टिकल्स हैं इस कीवर्ड पर, सिर्फ 90 आर्टिकल हैं इस कीवर्ड पर। यानी कि अगर आप एक आर्टिकल लिखते भी हो तो डेफिनेटली आपको टॉप 100 में तो जगह मिल ही गई। अब इस कीवर्ड का अगर हम सर्च वॉल्यूम देखते हैं तो इसे कॉपी करता हूँ, मैं यहाँ पर जाता हूँ कीवर्ड एक्सप्लोरर में और यहाँ पर इस कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम मैं डालता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम कितना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ 90 रिजल्ट्स हैं, यानी अगर आप एक पोस्ट डालते हो, अच्छा कंटेंट डालते हो तो टॉप 100 में आपकी वेबसाइट वैसे ही आ जाएगी बिना कुछ करे। तो इस कीवर्ड को मैं सिंपली यहाँ पर डालता हूँ और हम इसे करते हैं सर्च और इसका हम देखते हैं यहाँ पर सर्च वॉल्यूम। तो यहाँ पर देखो इसे हम करते हैं यहाँ से इंडिया सिलेक्ट, ठीक है, इंडिया मैंने सिलेक्ट करा और जैसे ही इंडिया मैंने सिलेक्ट करा यहाँ पर देख सकते हो आप keyword difficulty zero, search volume 800, clicks 510, यानी कि 800 बंदे में से 510 आपकी वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, सीपीसी आपको इतना मिलेगा, तो आप पोटेंशियल देख सकते हो। तो जैसे मैंने ये एक कीवर्ड बताया है, ऐसे ही बहुत सारे कीवर्ड इस लिस्ट में ऑलरेडी मैंने दे रखे हैं। सो अगर आप लोगों को कुछ भी नहीं मिलता तो आप इस लिस्ट को डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी और वेट करिए अगली वीडियो का जिसमें मैं आपको और डिटेल में चीज़ें बताने वाला हूँ amazon affiliate website के बारे में। और पिछली वीडियो ज़रूर से देख लीजिएगा। आई होप वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी वीडियो देखने के लिए। और मैं मिलता हूँ आपको एक और नई और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.